तो राश्री दैनिक हिंदी तरुन मित्र की आज गाजयबाद में लॉंचिंग हुई है ये वो अकबार है जिसमें कई वरिष्ट पत्रकार जुड़े है और समाज की जो मुद्धे है उनको प्रमुकता से च्छापने के लिए इस अकबार को इस पत्रकारिता की जằngत में और इस गाजयबाद में इसे लॉंच किया गया है। कुछ लोग हमारे साथ हैं जो इस अकबार के बारे में अपना वक्तव्य रखना चाहते हैं और बताना चाहते हैं कि आम लोगों की जीवन की खब्रों के लिए ये जो अकबार है वो कितना बहत को बहुत बहुत शुब कामना है देना चाहते हैं कि उन्होंने एक अच्छा शुरुआत की है और मतब जीवन में खुब तरखी करें और दूसरा देखिए अकबार ऐसी एहमियत रखता है मतब नॉर्मल इंसान के लिए कि जो चीजें समाज में हो रही है वो नहीं पदा लग पाती है और इस अगबार के माद्यम से हम सभी को पदा लग जाता है कि हमारे भारत में हमारे देश में हमारे जिले में क्या चल रहा है आपका क्या नाम है मैं मिसिस बंदरन लखन पालू और आज उजवल महारत मिशन की प्रदेश सची हूँ और आज मैं यहां ओपनिंग में आयो ही हूँ बहुत अच्छा लगा मुझे यहां के अच्छा लगा कि इसमें न्यूज आएंगी अच्छी खाबर आएंगी सभी लोग पढ़ेंगे उजागर होएंगे तैंक्यू आपका क्या नाम है मैं जोती तोमर सुनेरी दिसा चैरी टीवल ट्रस्ट से सबसे पहले बहुत सारी बदाई देती हूँ तरुन मित्र जो इनक पूज आगर करें कौन से मुद्दे ऐसे जो आप चाहती है कि अखबार उठाएं बहुत सारी काम होते हैं महिलाओ पर पीड़न होते हैं बच्चों के लिए बच्चों के लिए स्लम में जैसे बच्चे पढ़ते हैं उनके लिए कि स्कूल हो या इस तरीके की खबर को प्रक तरब से अच्छा ही लगा मिलको और अच्छा है लोग इसको पढ़ेंगे तो ज्यादा जागवा तो आप कैसे आगे अखबार को सही योग देंगी से और बढ़ने में इसे और फैलने में बस ये के नियूज है इसमें जैसे महलाओं के लिए बच्चों के लिए तो ये तो ये सबी वो तमाम रियक्षंस से जो लोग यहां पर तरुन मित्र की ओपनिंग में शामिल होने हाए अपना कीमति वक्त दिया और उने ने बात की कि किस तरीके से महिला के मामले हो या फिर उत्पीडन के मामले हो या फिर समाजिक मुद्धों से जुड़े हुए बा तरुन मित्र समचार पत्र है एक नूट पिपर है उसकी ओस्टि जो लगतार महमान है वो अपने रियक्शन दे रहे है और सुपकामनाई भी दे रहे हैं सर आपको क्या नाम है हुरन रिपार तरुन मित्र की ओपनिंग पर आये हैं तो क्या कहना चाहेंगे इस अक्बार के सरपतम तर्वमित्र के जो लखनों के संपाजक हैं। इसे आइए जो पारलेमेंट को कवर करते हैं। यहां जो देख रहे हुशाइभ साहब। जिन सभी को मैं अपनियों से मुवारभाद देता हूँ। कि उन्हों ने एक आवशक्ता समझी कि जो अखवार तर्वमित्र लखनों से निकलता है। उस अखवार में जो कि हर शाषन के हर व्यक्ति के पास पहुशता है। तो गाज़ेबाद की वाबाद भी उसमें जोड़े इसके गाज़ेबाद को व्यक्ता से इसमें इस पेश देनी के लिए गाज़ेबाद में अपना काला ले खुला है। जिससे कि गाज़ेबाद के जादा जादा हर छेत्र के सभाचार वो लखनों भेज सकें और वो तरोल मित्र में चप सकें और उसके मार्जम से उस प्रशा कुन चाहसे मुद्धे है जो आप चाहते कि अकबार प्रमुक्ता से उठाए यहां पर जो सविधाएं जितना बजट इस्टेट गवर्णन से आता है एंसियार प्लानिंग बोर्ड से आता है वो ठीक प्रकार से इस्तिमाल हो ताकि यहां पर जो सड़के हैं उसमें गज़्धा मुक सड़के हो सवाई विवस्था बेकर हो यहां पर लाइटिंग विवस्था बेकर हो यहां पर पारकुगण जो है उनका रखाव बेकर हो तակ कि यहां और गज़्धिता wow को जो टेक्स दे रहे हैं उसके अनुसाब को समगरां मिल सके लेकिन गाजेबाद में ऐसा नहीं हो पर हो रहा है, आप किसी भी सड़क पर जाएए, वहां पर गढ़े हैं, और में हाइवेस के उपर, इविन जो इस्टेट हाइवे 58 है, जो की बहुती प्रमुक हाइवे हैं, जो नैशनल हाइवे था, इस सरकार ने डिनोटिफाई करके उ उसके चरहों पे भी बड़े-बड़े गढ़े हैं, जिनको जिकढ़े न भरते, उसमें इंटर लोकिंग टायल लगा दिये गए, जो पहरी बार मसमस्काव प्रदेश में कहीं ऐसा हुआ होगा, जिसकी वज़े से सरकार गारियों से बहुत जादा लोड टेक्स ले रही है, पेटोल डीजर उते माज़न से रोड के लिए सेसरे रही है, आज कर हर सरकों पे टोल लग रहा है, इसके बादूर भी नागर की अप्रिक्षा करते हैं, कि उनको बहतर सरक मिल सके, लेकिन आज सरक कोई भी बहतर नहीं है, कोई भी हाईवे बना है, तो तर प्रदेश के अं मेरिफेल हाईवे पे उसमें आप खुद फील करेंगे कि कितने आपको जंप लगते हैं, कितना जर्क लगता है, और अगर आप कई बार उसमें जाएं, तो आपकी बैक बोर्न में भी अलप्टर होने का हो सकता है, इसमें की बतोर पाठक आप कैसे इस जनता के प्रतीबत अ जनता की समस्याओं के लिए प्रतीबत अकबार? क्या नाम है? मेरा नाम नरेंद कुमार गुप्ता नंदी है, मैं पदेशु पाध्यक्ष सेंट विपार मंडल में हूँ. सर, तरुन मित्र से आपकी बतोर पाठक क्या पेक्षाह है और क्या कहना चाहेंगे इस अकबार की लांचिंग पे? सर, प्रत्रम मैं आज तरुन मित्र की ओपनिंग पे, गाजयवाद की खास ओपनिंग पे, मैं सभी तरुन मित्र के स्टाफ को और सहयों को बदाई देना चाहता हूँ. सर, प्रत्रम मित्र का पर्चम लहा रहा है, पांचो स्टेट में लहा रहा है, उसी प्रकार से गाजयवाद में इस तरुन मित्र का पर्चम लहा है। समय समय पर जो जन समस्यां आती है, उनको हम आपके अकवार के माध्यम से बता कर उसमें जनता के सामने रखेंगे हम लोग यहाँ पर और जो भी उसका निदान होगा, जो सुझाव होंगे तो उसको अमन मिला जाएगा। आजकल जादतर अकवार जो है वो विग्यापन से भरे रहते हैं चाहे उनका मुख्य पन्ना हो या फिर पीछे का बन्ना हो। तो तरुन मित्र से आप क्या उमीदे रखते हैं। देखिए आपकी बाद ठीक है यह विग्यापन से बहे रहते हैं पर जाज़े मैं आपका अखवार देख रहा हूं। में तो इसमें कोई खास विग्यापन दिखाएने पड़ा समय मुझे। आप देखिए तरुन मित्र का अखवार आई हैं। इसमें पर मैं इस बात से यह समझता हूं कि तरुन मित्र अखवार केवल खबरों पर फोकस करता है। जो खबरें वो खबरें उनको सब को कोई कार्ट शाट नहीं करता। खबरें जैसी हैं वैसी खबरें दिखाने काम तरुन मित्र अखवार ने किया है और कर रहा हैं। तो जहां तो आपने बात बुली विग्यापन रखना जैंने आज जो भी वह भी दखा जाया भूबात बहुत बहुत उक्रिया नंदी सर तो यह नंदी सर थे जो उन्हें उन्हें बताया कि जो तरुनमित रखबार है वो मार्केट में गादियाबाद में लॉंच होते ही जनता के मुद्दों को प्रमुकता से उठाने लगा है